रामनामी हबड़ा शुबा शाया गलू वेनुगोपाल जी, दिनेश गुंडूराव जी वेंकटरमन, वेंकटरमन जी, फात्या रजन जी कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेता, कार्यकरता हमारे अलायंस पार्टनर के नेता, उनके कार्यकरता, भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत खासतोर से जो हमारी माता है बहने आई हैं आपका भी यहाँ स्वागत नमस्कार कैसे हैं आप लोग मूर अच्छा है पांच साल से नरेंद्र मोदीज देश का चौकिदार बने घूम रहा है सेल्फ स्टाइल चौकिदार जहां भी जाता है नरेंद्र मोदी कहता है मैं चौकिदार हूँ और जनता कहती है चौकिदार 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 जहां भी जाते हैं कहते हैं मैं चौकिदार जनता कहती है चौकिदार चूर और अभी तक नरेंद्र मोती जी को समझ नहीं आई बात चुनाओं लड़े ते तीन वाइदे किये प्रदान मंत्री मत बनाओ चोकिदार बनाओ 15 लाग रोपे हर बैंक अकाउंट में डालूंगा याद है आपको याद है ना अच्छा मिल गए मिल गए 15 लाग दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा मिल गया दो करोड युवाओं को रोजगार किसान को सही दाम दूँगा मिल गया किसान को सही दाम नरेंद्र मोदी जी चोकीदार ही आपने किसके की आपने कभी किसी किसान के घर के सामने चोकीदार देखा है कभी देखा है किसान के घर के सामने चोकीदार बेरोजगार युवा के घर के सामने चोकीदार देखा है मजदूर के सामने मजदूर के घर के सामने चौकिदार देखा है चौकिदार अनिलंबानी के घर के सामने होता है चौकिदार हिंदुस्तान के 15-20 सबसे अमीर लोगों का चौकिदार है सही है न तो चौकिदार जी ने वाइदा किया था पंद्रा लाग रुपए हर बैंक अकाउंट में कभी-कभी मैं भी उनके भाशन देख लेता हूँ मैंने सुना चोकीदार पंद्रा लाग देना चाहता है उसके बाद Murder Accused रमिच्चा कहता है ये तो जुमला था जूट था ये तो हमने ऐसे ही बोला था तो मैंने सोचा मैं पता लगाओ क्या हिंदुस्तान के गरीब लोगों को हिंदुस्तान की सरकार पैसा दे सकती है हाँ या ना तो मैंने Congress Party के Economist को Think Tank को बुलाया और मैंने उनसे सवाल पूछा मैंने उनसे कहा देखिए चोकीदार जूट बोल गया हमारे देश के दिल में चोट पहुँची गरीबों को लगा था कि बैंक में पैसा आएगा नहीं आया धोका हुआ मगर मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी कि हमारे देश के जंता ने सपना देखा कि बैंक में गरीबों के बैंक में पैसा आएगा और नरेंद्र मोदी ने वो सपना तोड़ा मैंने एक economist Congress economist से कहा think tank से कहा एक बात मुझे बताओ नरेंद्र मोदी ने 15 लाग नंबर दिया था जूटा था आप मुझे सच्छा नंबर बताओ आप पूरा कैलकुलेशन करो दुनिया के सबसे बैतर economist से जाके पूछो मैं यह जानना चाहता हूं कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिश्रत गरीब लोगों के bank account में क्या हिंदुस्तान की सरकार पैसा डाल सकती है और अगर डाल सकती है तो कितना और मुझे जूट मत बोलना मुझे 15 लाग नहीं सुनना मुझे सच्छाई चाहिए एक शर्त है हिंदुस्तान की अर्द्वेवस्ता नश्ट नहीं होनी चाहिए इतना पैसा नहीं देना है जिससे हिंदुस्तान की पूरी economy ठप हो जाए मगर पैसा देना है आप जाईए पता लगाईए नमबर दीजिए मुझे पांच महीने बाद वो वापस आए कागज पे उन्होंने मुझे एक नमबर लिखके दिया एतिहासिक नमबर शांदार नमबर धमाके का नमबर 72,000 रुपए साल के 72,000 रुपए पांच साल के 3,60,000 रुपए यह सक्चाई भाइयों और बैनों नरेंद्र मोधी ने कहा 15,000 देंगे जूट हमने पता लगाया है कैल्कुलेशन किया है हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में 2019 के चुनाओ के बाद कॉंग्रिस पाटी तीन लाग साथ हजार रुपए पाँच साल के अंदर डाल देगी यह जो हमारे यह उन्टरू टांस्मेशन हो के तोल्ड यू अभी भीड में बहुत सारे पुर्ष है यहां महलाए भी आई है और आपने भी बहुत जोरों से चिलाया मगर में एक बात कहना चाहता हूँ पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाएगा अब सोचिये साल के 72,000 रुपे पांच साल के 3,60,000 रुपे पांच करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में हर महीने पैसा जाएगा 25 करोड लोगों को इस पैसे का डाइरेक्ट फायदा मिलेगा आप सोचिये हिंदुस्तान में चोकिदार ने कितना पैसा लूटा है आप से जूट बोलने नहीं आया हूँ मैं देश का चोकिदार नहीं हूँ मैं देश का चोकिदार नहीं हूँ ना मैं बनना चाहता हूँ मैं देश के दिल की आवाज सुनता हूँ मैं आपको अपनी मन की बात नहीं बताने आया हूँ मैं आपकी मन की बात सुनने आया हूँ और आपके मन में एक सवाल था आप अगबार पढ़ते हो देखते हो कि अने लंबानी को 45,000 करोर रुपए बैंक करजा देता है लोटाता नहीं है उसके बाद में उसको 30,000 करोर रुपए का राफाइल कोंट्रैक्ट मिलता है आप देखिये नरेंद्रमोदी अने लंबानी से गले मिलते हैं नीरव मोदी के साथ गले मिलते हैं मेहुल चोकसी से गले मिलते हैं अधानी से गले मिलते हैं उनकी आपने फोटो देखिये गले मिलते हुए अधानी से गले मिलते हैं मगर किसान से गले मिलते हैं बेरोजगार युवां से गले मिलते हँए देखी है यहारो अत्यांत कष्टलिदर अंतोर जोतेली नना फोटो नोडिदर वोड़तो इंतोर जोतेली वियावर यावत्त कोड़न नना नोडिला नरेंद्र मोधी 15 लोगों का चोकिदार है वो उनका आदमी है इदला नरेंद्र मोधी अवरा सनेत्र गड़ो मैं आपका आदमी हूँ और मुझे किसी की चोकिदारी नहीं करनी मैं देश की अवाज उठाता हूँ देश की अवाज के लिए लड़ता हूँ डेश की चोकिदार उन चोरों को लाखों करोनर रुपह देसकता है तो देश की अवाज देश के गरीब लोगों को करोणों लाखों करोनर रुपह देसकता है यह ऑ transmission कोड़ता आद में नागों नातर है जड़े परहने परता होबा animal. करनाटक में हमने किसानों से कहा हम आपका कर्जा माफ करेंगे हजारों करोर रुपए करनाटक के किसान का कर्जा माफ हुआ मध्यप्रदेश, राजस्तान, चत्तिसगर, करनाटक, पंजाब जहां भी कॉंग्रेस पाटी की सरकार है किसानों का कर्जा माफ किया मध्यप्रदेश, राजस्तान, चत्तिसगर, पंजाब, करनाटक, एल्लेली कॉंग्रेस सरकार गलिए और एल्ला कूड़ा रहीतर सालवन मनना माणिट तक न तीर मनना माणिट तेवे, अनुष्ठान माणिट तेवे तस दिन के अंदर किया और मैनिफेस्टों में हमने दो बड़ी सुन्दर चीज़ें लिखी हैं किसानों के लिए आपके दिल से डर मिटाना चाहते हैं निम्मा ये नो संकस्ट आई दे अधेना थागे दिखेना प्राइट नमारती नी पार्लिमेंट हाउस में मैंने देखा जब बजट अनाउंस होता है गैलरी में बड़े-बड़े उधियोगपती नोट लिखते हैं साल की शुरूआट में उनको पता लग जाता है उनके लिए सरकार क्या करने जा रही है इसलिए इस बार 2019 में जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीतेगी किसानों के लिए एक स्पेशल अलैदा बजट बनाए जाएगा शुरूआत में ही किसान को ये पता लग जाएगा कि उसकी सरकार साल में उसके लिए क्या करने जा रही है आवन आयुवेद मुकांतरा नम रही तरगे मोदे गुताग बढ़ेको बजट गोश्ट आदागले गुताग बढ़ेको ये वर्षा नम रही तरगे एन शुलब बेस सिकते लिए शपष्ट हो आगे गुताग बढ़ेको एमस्प कितनी बढ़ाई जाएगी ये श्टो एमस्पी एन बेंबला पे लेना नो जास्ती मार्ज में तो गुताग बेको कितना कर्जा माथ होगा ये श्टो साला मनना मार्ट गुताग बेको खेत में किस प्रकार सी टेक्नोलिजी आएगी याई और आओ नम रहीत्र खुशिकरी गोस्करा याव रीतियागी टेक्नोलोजी ने तो गमवर्ती में तो कोड़ा नम हेड़ते भी सिचाई कहां कहां होगी येलेली नाओ नीरावरी ना कोड़ता कंता येली येंता अधुर विच्छान होगा नुट्सान होगा तो कॉम्पनसेशन कितना मिलेगा येगे परियारवन येश्कोर्ती में तो कुड़ा रहीत्र के मोदले कोथाग पूरागा पूरा आपको साल के शुरुवात में ही पता लग जाएगा येल्ला विशेगलो आयो ये मनने आधा इडी दे कि इस साल हमारी सरकार हमारे ले क्या क्या करने जा रही है ये वर्षान नम सरकार नाम गोश्करा ये माड़ बेक होंता एल्ला क्रिशिकरी के रहीतरी के स्पष्ट वागी को तक बड़बेक और बजट नरेंद्र मोधी जैसे खोकले वाइदे नहीं होते है नानमते बजट म अनुष्टान आगे आगते अंतनानी संदब दलेडता ये नि किसानों के लिए दूसरी चीज किसान रही तरगोश्करा ये प्रमुका विचार गडू ये चोकिदार के जो चोर है जो मित्र है इनके इनको लाकों करोर रुपे बैंक कर लोन दिया है चोकिदार ने नामा चो अनुष्क कोटि ये श्टु ये दोडड़ा श्रीमंतरा साल वन्ना कगद आइद वर्षतरली नरेंद्रमोधी अधनना माफ माणिदरे अन्यलमानी कर्जा लेता है वापेश नहीं देता है उसकी जेल नहीं होती अनिलमानी ये तो सावरार कोटि साले तकंडरो वापस माण मगर किसान बैंक लोन लेता है वापस नहीं दे पाता है उसको जेल में डाल देते हैं तो हमने अपने मैनिफेस्टों में साफ लिख दिया है दोहजार उन्यस के चुनाव के बाद हिंदुस्तान के किसी भी किसान को कर्द वापस नहीं देने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा अंगर आप किसान को जेल में डालना चाहते हो पहले आपने लंभनानी को जेल में डालो neerav modi को जेल में डालो मेहुल चौकसी, विजय मालिया, ललित मोधी को जेल में डालो महिलाओं से कहना चाहता हूँ नियाई ओजना में पैसा आपके बैंक अकाउंट में जाएगा महिलेर निम्हें एड़क इस्टा परतीने, निम्हा अकॉंट कऴे इन्याई ओजने अडियले, निम्हा यसरे कि नानो नगदना हाकता कंता कारिकरमा मारता है दिनी नियाई ओजना गरीबी पे सर्जिकल स्ट्राइक है नानो सर्जिकल स्ट्राइक इरता कंत दो बड़तन दो इरता कंत और ना अदे वरकतं निम्हा अरता है दिनी पांच करोण महिलाँ के बैंक अकाउंट में पैसा डालेंगे और गरीबी को हिंदूस्तान से मिटा दिन नानो यह आइद ध कोटी कुटोutive आड़ेंगे नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की गबर सिंग टैक्स लागू किया आपके जेप से पैसा निकाल कर उनु दियोगपतियों को दिया नरेंद्र मोधी जी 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 एस्टी हाक दरो इदल ला माड़ी नम्म सामाने जनर बड़ जनर हनवन थेगित कोणू अधि यल्ला इदो प्लड़ श्रीमंत्र के कोड़ता कंते केल्सा माड़ी दरे चोकिदार ने आप से पैसा चोरी करके अनिलंबानी को दिया, हम अनिलंबानी से पैसा छीन कर आपको वापिस देंगे मगर हम महिलाओं को लोकसभा, विदानसभा, राजसभा में भी देखना चाहते हैं इसलिए हम दोहजार उनिस में महिलाओं को 33 प्रतिशत रेजर्वेशन विदानसभा, राजसभा, लोकसभा में देने जा रहे हैं महिलाओं को 33 प्रतिशत रेजर्वेशन विदानसभा, लोकसभा, राजसभा, राजसभा में देने जा रहे हैं और सरकारी रोजगार, सरकारी नौक्रवेशन रेजर्वेशन नाशनल लेवल पे महिलाओं को देंगे अदिक्ट उतार तिर्माना केंच सरकारी रोजगारे महिले रकोस्करा, मुवठ मुर्परसेंट रेजर्वेशन रुट्यों अचेल रोजजाना बादने लोज़ा को मिदल साइस और स्मॉल बिसनेस वालों को मैं कहना चाहता हूं नरेंद्र मोधी जी ने आपको चोट पहुंचाई बैंक का पैसा अनिलम्बानी को दिया बैंक की तिजोरी के चाबी उन्होंने अनिलम्बानी को पकड़ाई अनिलम्बानी से बैंक की चाबी छीनकर हम करनाटका के युवाओं के हाथ में कर देंगे अगर कोई भी युवा निया बिजनस चालू करना चाहता है तो बिना कोई पर्मिशन वो अपना बिजनस चालू कर सकेगा सरकारी ऑफिस में जाने की कोई ज़रूत नहीं आप पहले अपना बिजनस चालू करो तीन साल बाद जवाब का बिजनस मजबूत हो जाएगा तब जाके आप पर्मिशन लेना सरकार से सरकार कच्चे लिड़त रहोगी निंतकोंडो आप पर्मिशन नो यह परवाग ने अदल्ला बेको अंत निंतकोंड़त अवर्श्य कते इल्ला युव करो यह ना दो शुरू माड़ बेकोंटे अधर उद्धी में नेर बागी शुरू माड़ कोड़ ले मूर बर्श नड़ आज खाली हैं नोड़ी नलवत वर्श दल्ली अथी हेच्चु निरुद्योगा देश दल्ली इवत तु आई देश दली इदे अधिके आधरे निरुद्योगा इदे आधे सुमारू इप्पोत लक्षक किंत हेच्चु इवत इंदुस नौकरी गळू सरकार मड़ दली खा अधिके आधे नम सरकार रचनेयाद मेले यहला इप्पत इयल्डो लक्षा यहनो सरकारी नोकरी गड़ी दे अधे लवन न कोड़ा नेम का मारता कंता बर्ती मारता कंता केल सा वंध्वार्श दली मारती निंता इसंत्व लेड़ता देनी पंचायतों में 10 लाख युवाउ अधिवासी और धलेतों पर हिंदुस्तान में आज अत्याचार होता है नम बुड़कटे जनांग दावरो मतु नम दलीतर मेले इवादो देश दली बाड़ास्टो अत्याचार आगता है दे नम अधिवासी और दलेतों का नुकसान होता है उन पर अत्याचार होता है हमने आपकी जमीन की लड़ाई लड़ी थी और जो आपका पैसा है वो नरेंद्र मोधी की सरकार आपसे चीनती है वो पैसा हम आपको वापिस देंगे यह नो हना निम्मात इर्था कंता दिने यह नो वपस तो होंड़ी तरे नरेंद्र मोधी और निम्कि अधनन वपस कोड़ता कंता क्याल सहुना मारता है यह नहीं होगा मनरेगा का प्रधान मंत्री ने मजा कोडाया था कहते है देश को नुक्सान हुआ मनरेगा को हं 100 दिन से 150 दिन तक बढ़ाईंगे इस अबेगे इगा नम्मा शार्षिकांगा पक्षित नाये करो सिद्रामेन कोड़ बंदित अरे आवरों कोड़ा नानों स्वागत वन्नों कोड़ता है दिनी मन्रेगा तो मन्रेगा को हम सो दिन से एक सो पचास दिन तक बढ़ा देंगे और नाये योजना का बहुत बढ़ा फाइदा आदिवासियों दलेतों गरीब लोगों को होगा अन्त में मैं आपसे कहना चाहता हूं कि विचार धारागी लड़ाई है एक तरफ नफरत क्रोध गुस्सा वंद कड़े द्वेशा हिमसे कोपा बटवारा दूसरी तरफ प्यार भाईचारा और प्रगती एक तरफ पांच साल का अन्याय दूसरी तरफ न्याय एक तरफ पंदरा भीस लोगों को हिंदुस्तान की तुजोरी की चाबी दूसरी तरफ लाखों करोणों किसानों को मजदूरों को छोटे दुकांदारों को हिंदुस्तान की तिजोरी का फाइदा चुनाओं अने लंबानी और आम जनता के बीच हो रहा है जोरों और इमानदार लोगों के बीच हो रहा है एक तरफ जूटे वाईदे दूसरे तरफ सच्चाई एक तरफ 15 लाख रुपए दूसरी तरफ 3 लाख साथ हजार रुपए एक तरफ किसानों को सही दाम देने वाला जूट दूसरी तरफ किसानों को करजा का माफ करने वाली सच्चाई एक तरफ 2 करोड युवाओं को रोजगार देने का जूट दूसरी तरफ 22 लाख युवाओं को रोजगार देने की सच्चाई बाईओ और बहनों हिंदुस्तान में सच्चाई की जीत होती है बाईओ और बहनों हिंदुस्तान में सच्चाई की जीत होती है 2019 के चुनाओं में सच्चाई की प्यार की भाईचारे की जीत होने वाली है आप दूर दूर से आए आप हमारी विचारधारा के लिए लड़ते हो गाउं गाउं में जाते हो कॉंग्रेस पार्टी के लिए इसके लिए आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आप रोज नरेंदर मोधी और बीजेपी के जूट के खिलाव लड़ते हो आप नरेंदर मोधी मध्यू पीजेपी असुल्लिन विचारधा विरुद्धा हो गाउं मारता देज़ा नियाए योजना आपकी सोच है आपकी विचारधारा की सोच है यहां आज JDS के भी कार्य करता है मैं आपका भी स्वागत करता हूँ JDS के senior नेता बैठे है Chief Minister जी बैठे है Sidra Ramayya जी आए है Khargay जी आए है D.K. Shiv Kumar जी आए है आप सबका स्वागत करता हूँ JDS ना मुकंडर गड़ो मुक्य मंत्री गड़ो Sidra Ramayya अवरो Shukumar अवरो हलवार मुकंडर बंदी दारे Khargay सावर बंदी दारे और गेल्डर कोड़न दानो स्वागत वोन वाइक तिकवागी मारता है दिनि आप सबका दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद Namaskar, Jain नम गेल्डर कोड़ा Namaskar, Jain Namaskar, Jain जनमेची दा मुक्य मंद्रिकड़ा आधां ता स्रीमान कुमार स्वामी अवर तमनुद्धेशीशी मात नड़तारे राहितर बंदो राहितर उशिरागी राहितर सालवनना मन्ना मड़िर तक्कंता मन्नीन मगा कुमार स्वामी मुक्य मंद्रिकड़ा मात नड़तारे